Hare Krishna guys, welcome back to my channel. तो आज मैं एक nail extension की वीडियो लेकर आई हूँ जो है ओम्ब्रे इफ़ेक्ट में। तो हमें पहले क्लाइंट के जो रियल नेल्स हैं उन्हें कट करना पड़ेगा एंड फिर इसको एसीटोन फ्री से जितना भी नेल्स पे नेल पॉलिश रहेंगे उनको हमें क्लीन करना है, ठीक है, अच्छे से क्लीन करना है और ताकि कुछ प्रॉब्लम ना आए बाद में। तो उसे पूरा अच्छे से आप क्लीन करो नेल्स को। फिर क्या करना है, जितने भी बाकी हुए साइड के नेल्स रहेंगे उसको भी कट कर देना है एंड पुशर के मदद से हल्का हल्का क्यूटिकल्स एरिया को पुश करते रहना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जगह हमें मिल सके काम करने के लिए, ठीक है। आप देख सकते हो मैं किस तरह से पुश कर रही हूँ, तो उतना ही पुश करना है कि क्लाइंट को ना लगे। तो मैं अभी क्यूटिकल एरिया से जो डेड सेल्स हैं मैं उनको निकाल रही हूँ, ठीक है। आपको शायद ठीक से दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। तो एकदम ध्यान से ये करना रहता है। साइड्स के जो हार्ड से जो डेड सेल्स रहते हैं उसको भी हमें क्लीन करना रहता है। सेम प्रोसेस हमें ऑपोजिट वाले हाथ पे भी अप्लाई करना है। तो देख सकते हो कि कितना डेड सेल्स निकल रहे हैं सारे नेल्स के, ठीक है। और हमें अभी करना है एमरी बोर्ड से इसे नीट, ठीक है, तो ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो नेल्स बिठाने में। हम अच्छे से इसको करेंगे, अच्छे से जो है शेप देंगे, शेप दे के इसको नीट कर लेंगे ताकि कोई भी हिस्सा छूटे ना, ठीक है। क्योंकि साइड से जो नेल्स है वो निकले हुए रहने से फिर नेल्स ना जल्द से छूटे छूटने लगता है, जल्द से जल्द छूटने लगता है और इसीलिए हमें ध्यान से करना रहता है। एमरी बोर्ड चलाने के टाइम आप ये ध्यान रखो कि कस्टमर के जो क्यूटिकल एरियाज़ है वो हार्म ना हो, ठीक है। अभी फ़िलहाल इसे क्या करना रहता है, ओनली शेप देखिए, मतलब जो राउंड सा शेप देना होता है, मतलब कोई भी कोना जो है कुछ नहीं निकला हुआ चाहिए नेल्स का, ठीक है। राउंड करके एकदम आप इसको नीट कर लो। फिर हमें क्या करना है, ये जो पुशर के ऑपोजिट साइड में जो हिस्सा रहता है ना, उससे हमें जितने भी नेल्स के अंदर गंदगी है उसको क्लीन करना रहता है। ये देखिए मैं जो जैसे क्लीन कर रही हूँ ऐसे क्लीन करना है। इसके बाद हमें करना है टिप सिलेक्ट, ठीक है। तो अलग-अलग टिप्स के अलग-अलग नंबर्स होते हैं, उस हिसाब से हमें टिप सिलेक्ट करना है। तो कोई भी टिप्स ज़्यादा निकला हुआ नहीं रहना चाहिए या फिर ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, एकदम परफेक्ट तरीके से बैठना चाहिए, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको टिप्स कलेक्ट कर लेने हैं। ज़्यादातर लोगों के तो सेम ही होते हैं, एक हाथ के जितने भी नेल्स हैं सेम ऑपोजिट हैंड में लगते हैं, पर, पर कोई कोई लोगों का ना अलग-अलग लगता है, ठीक है। आप वो चेक कर लेना एक ही बार में। और ये मैं ग्लू के मदद से सारे नेल्स को चिपका दे रही हूँ इनके रियल नेल्स पर, ठीक है। मैं कोई बेस कोट नहीं अप्लाई की हूँ, इनको डायरेक्ट मैं चिपका रही हूँ नेल्स को।
और ध्यान से चिपकाना रहता है। यहाँ पे टेढ़ा चिप चिपक जाने से नेल्स भी दिक्कत होती है, इसको उखाड़ भी नहीं सकते, उखाड़ोगे तो फिर वो गंदा दिखता है और काम बढ़ भी जाता है, नेल्स भी काफ़ी डैमेज होते हैं। तो इसके बाद हमें करना है नेल्स को कट। क्लाइंट को एकदम छोटे छोटे चाहिए थे तो मैंने छोटे छोटे काट लिए हैं। आप जब भी नेल्स को काटो ऐसे तो आप थोड़ा सा लेंथ बचा के काटो, क्योंकि ये इन्होंने तो स्क्वायर शेप में करवाया था इसलिए मैंने एक बार में काट लिए। पर कोई कोई होता है राउंड शेप में कराते हैं, कैफिन शेप में कराते हैं, आलमंड शेप में कराते हैं, तो तब ना जब हम इसे एमरी बोर्ड से शार्प करते हैं, मतलब शेप देते हैं, तब वो छोटा हो जाता है, ठीक है। तो इसको क्या करना है हमें हमें हम तो स्क्वायर दे स्क्वायर का शेप दे रहे हैं, तो हमें पहले क्या करना है, साइड से इसको हल्के हल्के से एमरी बोर्ड चलाना है, हल्का सा नीचे की तरफ थोड़ा सा पतला करेंगे और ऊपर के तरफ जो है, जो हिस्सा है निकला हुआ रहता है नेल्स का प्लास्टिक का, उसे हम मर्ज करेंगे असली नेल के साथ, ताकि वो समझ में ही ना आए कि वो नकली है। तो इस तरह से एमरी बोर्ड चलाएंगे। हम देख सकते हो कि मैंने दोनों उंगली से मैंने थंब को दबा के रखा है ताकि इनके नेल्स जो है ये ऊपर की तरफ आ जाए और एमरी बोर्ड चलाने में आसानी हो। ऊपर के तरफ के जो हिस्सा है उसको हमें अच्छे से एमरी बोर्ड से जो है नीट करना है, ताकि पतला करना है, ताकि वो एक ही नेल दिखे, कोई दूसरा हुआ चिपका हुआ नेल ना, ना दिखे, ऐसा ना लगे कि कोई दूसरा नेल हमने लगाया है। और ये मैंने एमरी बोर्ड से हल्का नीचे की तरफ थोड़ा थोड़ा जो है पतला किया है। ये क्या कैफिन शेप में ही है, मतलब थोड़ा सा कैफिन शेप में है और स्क्वायर ज़्यादा है इसमें, ठीक है। और नीचे वाले हिस्से को भी हमें ऐसे एमरी बोर्ड से निकालना रहता है, नहीं तो वो वो ना लगते रहता है, चुभते रहता है, कपड़ों में फंसते रहता है। तो नीचे भी एक बार एमरी बोर्ड आप चला लेना। और ये मैं अच्छे से दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आए। अभी मैंने क्या किया है, ये हल्का से राउंड शेप में इसे एमरी बोर्ड को चलाया ताकि जो नेल्स के जो कोना है का हिस्सा है वो लगे ना, चुभे ना, इसलिए मैंने हल्का सा एमरी बोर्ड चला लिया है ताकि वो कोना सारे हल्का राउंड हो जाए और स्मूथ हो जाए, ठीक है। सेम प्रोसेस हमें सारे नेल्स के ऊपर करना है। तो आप देख सकते हो मैं फिर से दिखा रही हूँ एक एक जो नेल्स है, मतलब दूसरे वाले इंडेक्स फिंगर पे। तो पहले ही नेल्स जो है, नेल्स के ऊपर, असली नेल्स के ऊपर हमें नहीं चलाना है। मैं बार बार बोल रही हूँ कि नेल्स, असली नेल्स के ऊपर नहीं चलाना है, नहीं तो हमारे असली नेल्स डैमेज हो जाएंगे। हमें बस ये प्लास्टिक के जो फॉल्स नेल्स है उसके ऊपर ही हमें चलाना है एमरी बोर्ड को। तो आप देख सकते हो कि मैं धीरे धीरे चला रही हूँ आपको दिखाने के लिए कि कैसे आप यूज़ कर सकते हो इसका एमरी बोर्ड का, ठीक है। और मैं ये अभी तिरछा चला रही हूँ ताकि स्क्वायर का हिस्सा जो है वो थोड़ा लंबाई में, मतलब थोड़ा पतला दिखे, मतलब कैफिन के शेप में आए, जिसे हम बैलेरीना भी बोलते हैं, ठीक है। तो वैसा शेप में आए हल्का सा। और फिर उसके बाद हम करेंगे साइड्स को नीट और हल्का सा राउंड शेप देंगे।
और अब जो है सेम प्रोसेस हमें सारे नेल्स के ऊपर अप्लाई करने हैं, ठीक है। तो सारे नेल्स के काम हो चुके हैं। अभी मैंने ये एक्रेलिक पाउडर लिया है ऑरेंज कलर का, इन्हें ऑरेंज और लाइट पिंक शेड में चाहिए था ओम्ब्रे, तो मैंने ये बनाना शुरू कर दिया है। छोटा सा ब्रश है तो इससे करने में मुझे प्रॉब्लम होता है बट हो जाता है। आ, तो ये इजी रहता है मतलब कैरी करने के लिए, और जो बनाने के लिए नेल्स, छोटे नेल्स पे बनाने के लिए इजी रहता है, इसलिए मैंने इसको यूज़ में ले लिया है। तो धीरे धीरे हमें मोनोमर में ब्रश को डिप करते रहना है और फिर पाउडर में पाउडर को लेके नेल्स पे अप्लाई करना है और फिर मोनोमर में इसको डिप करना है और टिश्यू में इसको पोंछना है, ठीक है। टिश्यू में इसके क्लीन करते रहना है, नहीं तो हमारा जो ब्रश है ब्रश ख़राब हो जाता है, ठीक है, हार्ड हो जाता है। तो ऐसे आधा हिस्सा में हमें जो है एक्रेलिक पाउडर अप्लाई करना है सारे नेल्स पे, ठीक है, आधे हिस्से में, और जितना हो सके आपको स्मज कर लेना है तभी, ठीक है, ऊपर की तरफ स्मज करते रहना है ताकि वो दिखे कि एक धीरे धीरे वो जो है एवापोरेट हो रहा है, उड़ जा रहा है हल्के से, मतलब ऐसा ही दिखना है। ओम्ब्रे का इफेक्ट तो ऐसा ही होता है ना। आ, तो अभी क्या करेंगे हम, जो लाइट पिंक है, लाइट पिंक का शेड हमें ऊपर से अप्लाई करना है। लाइट पिंक का शेड ऊपर से हम अप्लाई करेंगे हल्के हल्के हाथ हाथों से। तो आप देख सकते हो कि मैं कैसे अप्लाई कर रही हूँ। और एक्रेलिक एक्रेलिक पाउडर को आप जब यूज़ करो तो मोनोमर में बार बार ब्रश को डिप करते रहना, और मतलब एक्रेलिक पाउडर का जो भी लिक्विड फॉर्म जो नेल्स के अगल बगल लग रहा है उसको भी आप मोनोमर में ब्रश को डिप करते हुए इसको क्लीन करते रहना, ठीक है। और इससे ना स्मूथ एक सरफेस जितना आप बना सको वो स्मूथ सरफेस नेल्स के ऊपर बनाना, तो एमरी बोर्ड जब आप चलाओगे तो वो चलाने में इजी होगा, ज़्यादा ज़्यादा आपको एमरी बोर्ड चलानी नहीं पड़ेगी या फिर ड्रिल का यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो आप जितना हो सके आप उसको सरफेस को एकदम प्लेन रखने की कोशिश करो, स्मूथ रखने की कोशिश करो। तो मैं ये एमरी बोर्ड चला रही हूँ, जितने भी टर्न्स बम बने होंगे मैं उसको हटा रही हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं करूँगी बफर से बफ, ठीक है। बफर से बफ मैं इसके बाद ही दिखा चुकी हूँ, शायद आपको नहीं दिखा होगा तो मैं बता दे रही हूँ कि पहले एमरी बोर्ड से इसको नीट एंड क्लीन कर लो और दोबारा जो है ना इसका शेप्स बना लो एंड फिर जो है इसको ब्लॉक बफर से स्मूथ कर लो। और मैं ये थोड़ा ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ, glitter gel polish only orange वाले हिस्से पे हल्का हल्का एकदम शिमर, ठीक है। और इसको हमें क्योर कराना है सिक्सटी सेकेंड के लिए एलईडी लैंप पे, यूवी एलईडी लैंप पे। और ये क्योर हो जाने के बाद में हमें करना है टॉप कोट अप्लाई। तो टॉप कोट आप अच्छे से अप्लाई करो, ठीक है, और कैपिंग करना मत भूलो। बहुत अच्छे से उसको जो है आपको टॉप कोट से कवर करना होता है। आ, नहीं तो ना वो कलर वो जगह फिर डल दिखती है। टॉप कोट से बहुत ज़्यादा शाइनी दिखती है। पर वो टॉप कोट अगर नहीं लगा हुआ रहता है वहाँ पे गंदा गंदा मतलब गंदा सा एक इफ़ेक्ट आता है, ब्लैक ब्लैक हल्का सा दिखता है वो, ठीक है। तो अच्छे से उसको मतलब टॉप कोट से कोट करो। और ये जो है मैं लास्ट में क्यूटिकल ऑयल लगाई हूँ और लास्ट फिनिश जो आप है देख सकते हो। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.